Welcome back. देखिए स्फीयर्स हम लोग कर रहे थे ज्योमेट्री में, तो थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री में स्फीयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो बहुत सारा क्वेश्चन मैंने आपको दिखा दिया था, कुछ और भी क्वेश्चन हम लोग देखेंगे जो अच्छे एमसीक्यूज़ हैं। और डेफिनेटली ये सारे क्वेश्चन टेलीग्राम भी चले थे, तो आपने आई होप वहाँ पे भी इसको अच्छे से किया होगा, राइट। देख लेते हैं किस तरीके से आप लोगों ने किया है। अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो then I suggest first try by yourself, definitely आपसे बनेगा। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आपको है, यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन आपका बोलता है कि equation of a sphere concentric to this sphere. Okay, ये जो आपको स्फीयर दे रखा है, इस स्फीयर के सेम centre से आपको एक स्फीयर बनाना है जो इस पॉइंट से पास करता है। तो ये तो काफ़ी इजी है, मैंने आपको बताया था कि ऐसे केस में क्या होता है, अगर आपको स्फीयर दे रखा है तो आपका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, वो सेम स्फीयर आएगा। सिर्फ आपको क्या करना पड़ता है, सिर्फ आप सेम स्फीयर लिखेंगे और जहाँ पे कांस्टेंट है उसको हटा के आप वहाँ पे के लिख देंगे, ठीक है। तरीका बता रहा हूँ, हो गया। ये मेरा हो गया रिक्वायर्ड स्फीयर। अब ये वन टू थ्री से पास करता है तो ये इसको सेटिस्फाई करेगा। अगर सेटिस्फाई करे तो वन टू थ्री पुटअप कर दीजिए, तो वन का स्क्वायर एक्स के प्लेस में डालेंगे, वाई के प्लेस में टू, तो टू का स्क्वायर फोर, जेड के प्लेस में three nine minus four plus twelve minus twenty four plus k equal to zero, ये हो जाएगा। अब यहाँ से के का वैल्यू देख लो क्या आता है, ये हो गया फाइव और नाइन फोर्टीन, फोर्टीन और ये आपका ट्वेल्व, ट्वेंटी सिक्स, तो ट्वेंटी सिक्स हो गया पॉजिटिव वैल्यू। ओके, माइनस यहाँ पे आप देखोगे तो ट्वेंटी फोर और ये आपका twenty eight plus k equal to zero, ये आ रहा है ना। तो यहाँ से के का वैल्यू क्या आ जा रहा है, सिंपली टू आ रहा है। तो आपको कुछ करना नहीं है, जो लास्टली आपने यहाँ पे के लिया था वहाँ पे अब आप के के प्लेस पे क्या कर दोगे, लिख दोगे टू। तो आंसर क्या आ गया, x square y square z square same plus two. तो x square y square z square this is same plus two. So option number A यहाँ पे क्या हो गया हमारा, करेक्ट हो गया। देख रहे हो कितना जल्दी बनेगा, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन बनाना काफ़ी सिंपल होता है। आगे देखते हैं क्या है क्वेश्चन नंबर टू। देखिए यहाँ पे है, आपको बोलता है Equation of sphere निकालिए जो इन थ्री पॉइंट से पास करता हो। ओके, और इसका centre कहाँ हो, इसका centre इस प्लेन पे लाई करता हो, यानी जो centre होगा वो इसको सेटिस्फाई करेगा। अब देखो मैं आपको बता रहा हूँ ना कि इसको निकालने का बहुत ही आसान तरीका ये होता है। एक तो होता है सिस्टमेटिकली आप निकाल लो, बट और फास्ट आप चाहते हो तो आप सिर्फ सिर्फ ये देख लो ना कि कौन सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। एक तो तीनों पॉइंट को सेटिस्फाई करेगा, और अगर एक से ज़्यादा स्फीयर ऐसा मिलता है जो ये तीनों पॉइंट को सेटिस्फाई करता है तो उस केस में हम centre को भी चेक कर लेंगे कि किसका centre इस पर लाई करता है। तो आप देख सकते हो जैसे वन जीरो जीरो, तो एक्स आपका वन हो जाएगा, राइट। तो आपको मिलेगा क्या, मैं अगर चेक करूं, एक चेक करके दिखा देता हूं, ठीक है। तो one minus four plus three ये मिलता है, ठीक है, इसमें डालने से, ओके। वन जीरो जीरो को चूँकि सिर्फ एक्स बचेगा, फिर यहाँ पे माइनस फोर बचेगा, यहाँ पे प्लस थ्री बचेगा, तो ये देखिए जीरो तो आ रहा है, यानी सेटिस्फाई कर रहा है। इसके अलावा भी कोई सेटिस्फाई कर रहा है क्या, देख लो one minus four plus four ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा। ये आप देख लो one minus four and plus six ये भी सेटिस्फाई नहीं कर रहा। ये देख लो वन प्लस फोर और ये भी आपको सेटिस्फाई नहीं कर रहा। तो डेफिनेटली देखो यहाँ पे क्या है कि एक ही सेटिस्फाई कर रहा है, तो यही आपका परफेक्ट आंसर हो जाएगा, विद इन द मिनट आप निकाल पाओगे। तो आपको एमसीक्यू स्किल आना चाहिए, मैं बार बार बोलता हूँ कि कहाँ पे हमको क्या करना है, ठीक है। अब आप इसको डायरेक्ट आप बनाने लगोगे तो टाइम तो लगेगा, बट देखो कितना जल्दी यहाँ पे हो गया। अब इसको आप वेरीफाई भी कर सकते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर centre क्या आएगा, देखो centre आ जाएगा टू टू और टू, यही आएगा, ठीक है। और डेफिनेटली देखो ये इसको भी सेटिस्फाई करता है, ओके। इसके अलावा आप कोई भी centre देख लो यहाँ पे तो सेटिस्फाई शायद नहीं करेगा। टू है, यहाँ पे आपका आ जाएगा माइनस थ्री, यहाँ पे आपका आ जाएगा फोर, ओके। तो जो है आपका सब लोग सेटिस्फाई नहीं करेगा, तो देखो इसका centre भी सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। बाकी पॉइंट को भी चेकआउट करेगा वो भी करेगा, जीरो वन जीरो तो वन बचेगा, माइनस फोर बचेगा, थ्री अगेन जीरो हो रहा है, जीरो वन जीरो फिर जीरो हो रहा है। तो बस आप ऐसा क्वेश्चन को देख करके ही बना सकते हो, ठीक है। दूसरा तरीका भी है बट वो लेंदी है, ऐसा आप एमसीक्यू में करेंगे तो आपको टाइम बचेगा। तो देखो क्या है, क्वेश्चन नंबर थ्री है, यहाँ पे बोलता है कि क्या है, आपको Equation of sphere निकालना है विथ centre. Centre आपको वन टू थ्री दे रखा है और टच करता है इस प्लेन को, राइट, ओके। अच्छा centre वन टू थ्री दे रखा है ना, तो centre अगर वन टू थ्री दे रखा है तो देखो कौन कौन जो है आपका डिस्कार्ड हो जाएगा, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि इसका centre क्या दिख रहा है टू टू टू, ये नहीं हो सकता। ये यहाँ पे देखोगे तो नाइन पहले आप कॉमन लोगे ना, नाइन अगर आप कॉमन लोगे तो ये क्या आ जाएगा, तो ये आ जाएगा x square y square z square minus two x minus four y minus six z plus twenty six by nine equal to zero, ये आता है, राइट, सही है। तो इस केस में हम लोगों को centre क्या मिल रहा है, अगेन वन टू थ्री तो मिल रहा है। यहाँ ये भी centre को क्लेम कर रहा है ना, यहाँ पे भी आप देखोगे नाइन कॉमन लेंगे तो शायद वन टू थ्री आपको centre मिल जाएगा, कांस्टेंट आपका आ जाएगा minus twenty six by nine. इस केस में देखोगे तो इस केस में आपको मिलता है centre टू थ्री, तो ये तो हो नहीं सकता, ठीक है। तो आइदर बी और सी होगा। तो अब ये है ना कि ये क्या करता है, टच करता है इस प्लेन को, ओके। तो अगर टच करता है तो यहाँ से आप जो है फर्दर radius भी चेकआउट कर सकते हो। क्योंकि टच कर रहा है तो इसका मतलब है कि आपको radius मिल जाएगा। radius क्या हो जाएगा, radius हो जाएगा परपेंडिकुलर लेंथ, ओके। और वो क्या हो जाएगा, तो वन टू थ्री में अगर डाल देता हूँ तो हो जाएगा one plus four plus six minus one, right, ये हो जाएगा जी। और नीचे में हो जाएगा आपका one plus four plus four यानी आपका एट, ये। तो अब वन वन कैंसिल हो गया, फोर सिक्स आपका ऊपर में टेन आ जा रहा है, नीचे में थ्री, तो टेन बाई थ्री आ रहा है, ठीक है। ये हो गया radius. तो आप चाहो तो radius भी देख सकते हो। तो radius का फॉर्मूला क्या होता है, ये अगर मैं मान लो मेरा ये स्फीयर है, इसको मैं क्लेम करूँ तो यहाँ से radius क्या आ जाएगा, तो वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, राइट। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा one plus four plus nine और minus twenty six by nine. यहाँ से देख लो क्या आता है, तो ये आपका हो जा रहा है थर्टीन हो जाएगा ना, सॉरी फोर्टीन हो जाएगा, fourteen minus twenty six by nine हो जाएगा। और यहाँ पे मैं देखूँगा तो वन नाइन फोर या थर्टी सिक्स थ्री नाइन वन या ये आ रहा है ना, तो ये थ्री, तो देखो ये तो परफेक्टली आ गया ten by three, root three, root ten by three, तो यहाँ सॉरी ऊपर में हंड्रेड बचेगा, तो हंड्रेड बचेगा ना टेन आएगा, तो टेन बाई थ्री तो आ जा रहा है, तो ये आपको सेटिस्फाई कर जा रहा है। जबकि इस केस में तो ये ऐड होगा तो ये सेटिस्फाई नहीं करेगा, तो ऑप्शन नंबर बी ही आपका क्या बच रहा है, बच रहा है करेक्ट, ठीक है। तो एक तो आपका प्रोसेस है कि आप जनरल स्फीयर लेकर के या centre से ऐसे भी देखोगे तो ये centre है और radius मिल गया तो centre और radius का यूज़ करके भी फॉर्मूला आप लगा सकते हो कि centre एक्स माइनस वन का square plus y minus two का स्क्वायर प्लस जेड माइनस थ्री का square, right, equal to R का स्क्वायर, और आर आपका ये है, तो इसको भी आप ओपन करोगे तो यही आएगा, ठीक है ना। तो स्किल लगाओगे तो जल्दी जल्दी क्वेश्चन आप एलिमिनेट कर पाओगे। तो देखो कितना जल्दी बन रहा है। ओके चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में फोर नंबर। ओके इसको आप खुद से ट्राई करो, जैसे मैं बना रहा हूँ उसी तरीके से डेफिनेटली आपसे बनेगा। क्या है क्वेश्चन नंबर फोर, हम लोग देखते हैं यहाँ पे। तो बोलता है कि equation of sphere find out कीजिए स्मॉलेस्ट radius का और पास करता हो इस पॉइंट से। तो पहले आप एमसीक्यू स्किल लगाओ, ठीक है। एमसीक्यू स्किल मतलब पहले ये देख लो कि क्या इन तीनों से पास करने वाला कहीं एक ही स्फीयर तो नहीं दिया हुआ है, तो ये आपका गुड लक होगा और आपको जल्दी बन जाएगा। तो आप देखोगे वन जीरो जीरो को देखता हूँ तो वन जीरो जीरो से ये आपका सेटिस्फाई नहीं करता है, क्योंकि यहाँ पे थ्री माइनस टू और वन बचेगा, कभी जीरो नहीं हो सकता, ठीक है। फिर इसको चेक करता हूँ तो यहाँ पे नाइन बचेगा, जो बचेगा डायरेक्ट उसको देखो एटीन बचेगा, माइनस एटीन ट्वेंटी, ये भी कभी नहीं हो सकता। थ्री माइनस टू थ्री बचेगा, माइनस टू बचेगा, माइनस वन ये हो सकता है। नाइन बचेगा, माइनस एटीन माइनस ट्वेंटी, ये भी कभी नहीं होगा। तो एक ही ऑप्शन तो आया भाई, तो देखो तुरंत इस, इस ऐसा क्वेश्चन फ़ौरन से ऑप्शन डिस्कार्ड करोगे और जो करेक्ट ऑप्शन है वो चूज़ में आ जाएगा, ठीक है। तो अगर मान लो, ठीक है, मैं ये भी बता देता हूँ कि अगर दो ऑप्शन मैच करता तब क्या करते। अगर मान लो कि आपको हिट एंड ट्रायल से, अभी तो मैंने एक ही पॉइंट चेक किया, हो सकता है दूसरे पॉइंट से आपको कंफर्म हो जाएगा, तो बहुत तरह का तरीका होता है। बट मान लो अगर आप इसको जनरल तरीके से बनाओगे, ठीक है, थोड़ा टाइम तो लगेगा, लेकिन जब भी कभी एमसीक्यू स्किल से बनता हो ना तो आप इसी से बनाना, आपका टाइम बहुत बचता है और आपका माइंड भी बचता है, क्योंकि कैलकुलेशन कम होता है ना तो माइंड ज़्यादा शार्प रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आप ऐसे ले सकते हो कि जो एक स्फीयर होता है जनरल स्फीयर, वो क्या होता है, ये हो गया two u x plus two V Y plus two W Z plus D equal to zero, ये हो गया। वही बारी बारी से वन जीरो जीरो से पास कराओगे तो क्या बचेगा, तो आपको सिर्फ बचेगा जैसे यहाँ पे वन बचेगा, राइट, प्लस टू यू बचेगा और तो कुछ नहीं बचने वाला, और डी बचने वाला है। तो हम ये देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या बचेगा, तो आप बोल सकते हो कि one plus two U plus D ये बचता है, ठीक है, और इक्वल टू जीरो हो जाएगा। ओके, तो यहाँ से हम लोग ये देख सकते हैं कि जो टू यू है, मतलब यू का वैल्यू क्या आएगा, यू का वैल्यू आ जाएगा माइनस में one plus D by two, ये आएगा जी, ठीक है। इसी तरीके से आपका भी क्या आ जाएगा, तो भी भी देखोगे तो यही आएगा, क्योंकि फिर आप इसको डालोगे फिर इसको डालोगे तो सेम वैल्यू ही आने वाला है, ठीक है, डब्लू भी आपका यही आ जाएगा। अब यहाँ से आप निकाल लेना radius. Radius क्या होता है, तो radius का फॉर्मूला होता है, आप लोग पढ़े हैं, U square plus V square plus W square minus D, right, सही है। अब इसमें आप देखो चूंकि तीनों का सेम वैल्यू है, आप इसको पुटअप करना तो यहाँ पे आपका आ जाएगा three by four one plus D का स्क्वायर और माइनस आपका डी। ये इसको आर को मैं स्क्वायरिंग कर देता हूँ, तो इसको मैं लिख देता हूँ आर, ठीक है, स्क्वायरिंग कर दिया मैंने, बात समझ में आ रही है ना। तो स्क्वायरिंग करने के ये आ जाएगा। अब चूंकि देखो मैक्सिमम मिनिमम का क्वेश्चन है तो स्मॉलेस्ट radius करना है, तो क्या करना आप, आप डेरिवेटिव निकाल लेना आर का डी के रिस्पेक्ट में, ठीक है। आइए डेरिवेटिव निकाल करके आप क्या करना है, इसको जीरो करना, तो आपका डी का वैल्यू देखना क्या आता है, माइनस वन बाई थ्री आएगा और इस पर आपका मिनिमा भी कंफर्म हो जाएगा, ठीक है, जो मैक्सिमम मिनिमा का तरीका है। फिर आप डी का value minus one by three यहाँ पे पुटअप कर देना ला करके, और यू तो आपको मिल ही जाएगा यहाँ से, भी भी मिल जाएगा, डब्ल्यू भी मिल जाएगा, सबको पुटअप करना तो आपको यही स्फीयर आएगा। थोड़ा ये तो लंबा तरीका हो जाएगा, ठीक है, बट जैसे मैंने बताया ऐसे ही बना लेना आप, आपको बन जाएगा, कोई इशू नहीं है, ठीक है। आप डिफ्रेंशिएशन तो करना जानोगे ही ना, और डिफ्रेंशिएशन करके आपको कुछ करना नहीं है, आपका काम फ़ौरन से हो जाएगा, राइट, ठीक है। तो डी का वैल्यू देखो माइनस वन बाई थ्री ही आता है, और इस पर आप डबल डेरिवेटिव भी चेकआउट करोगे तो वो भी आप चेक कर सकते हो, तो वो आपका देखना क्या आएगा, वो आपका पॉजिटिव आ जाएगा at D equal to minus one by three. तो ये आपका मिनिमा को कंफर्म करता है, या आप साइन कन्वेंशन से बना सकते हो। मैंने हर तरह का तरीका तो आपको काफ़ी सारे लेक्चर में डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। और ऑप्शन डिस्कार्ड से करेंगे तब तो वो वाव मेथड होता है, वो आपको देखते ही बन जाएगा। नेक्स्ट देखो क्या है हमारे पास में, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखो फाइव, बोलता है Equation of sphere निकालिए जिसका जो ये जो पॉइंट है ना, ये क्या है, ये एंड ऑफ डायमीटर है, यानी ये तो सर्कल में पढ़े थे ना, सर्कल का ही जैसा बनेगा। जैसे मान लो डायमीटर का आपको एंड दिया हुआ है, ठीक है, तो अगर डायमीटर का एंड दिया हुआ हो, सपोज करो X one Y one Z one और X two Y two Z two, तो इस केस में सिंपली जो स्फीयर होता है वो क्या होता है, X minus X, X minus X two plus Y minus Y one into Y minus Y two plus Z minus Z one into Z minus Z two equal to zero. बस फिगर डाल दीजिए, X one Y one Z one आपका देखिए यहाँ पे दे रखा है और X two Y two Z two आपका यहाँ पे दे रखा है, तो क्या आ जाएगा, so X minus two X plus one Y plus three हो जाएगा, वाई माइनस फाइव Z minus four Z minus seven equal to zero. देखिए सोल्व करके क्या आता है, तो यहाँ से आप देखो आपका बनेगा x square y square z square, right. यहाँ से हमारा बन जाएगा माइनस टू एक्स और plus x, so minus x. यहाँ से हमारा बन जाएगा right three y minus five y minus two y. यहाँ से हम लोगों का बन जाएगा minus seven z minus four z minus eleven z, okay. और कांस्टेंट क्या आ जाएगा, तो माइनस टू और माइनस फिफ्टीन माइनस सेवेंटीन और प्लस ट्वेंटी एट, तो आपका plus eleven equal to zero. तो देख लो भाई x minus two y minus eleven z कहाँ पे दे रखा है, तो ऊपर ही वाला ऑप्शन आपको मिल गया, ओके। तो देखो बहुत जल्दी बनेगा इस तरह का क्वेश्चन, आप बस फॉर्मूला लगाओ, काम करो, बहुत बिंदास बनता है, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है क्वेश्चन नंबर यहाँ पे है सिक्स मेरा, बोलता है सेंटर ऑफ सर्कल निकालिए, और काफ़ी बार ये क्वेश्चन आया हुआ है तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा अच्छे से करोगे तो कोई मुश्किल नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे सर्कल क्या है, जो इस स्फीयर और इस प्लेन के इंटरसेक्शन से बनता है। मैंने पहले भी बताया आपको कि भाई कोई स्फीयर है, उस स्फीयर को अगर आप लोग किसी प्लेन से कट करोगे, मान लो जैसे इससे कट करोगे, तो डेफिनेटली क्या होगा, इसका जो, जो इंटरसेक्शन होगा वो क्या होगा, वो सर्कल होगा। इसको हम लोग बोलते हैं सर्कल ऑफ इंटरसेक्शन। इसी सर्कल का आपको क्या पूछ रहा है, centre पूछ रहा है, ठीक है। इसका आप centre देख लो क्या है, इसका centre है स्फीयर का one minus one, sorry minus one आएगा, माइनस वन प्लस वन और टू है, ठीक है। तो इसका जो centre है वो है माइनस वन, वन और टू। तो इस centre से हम लोग क्या करेंगे, एक डालेंगे परपेंडिकुलर, ठीक है। तो ये क्या होगा, ये एनी नॉर्मल टू प्लेन होगा। अब प्लेन के किसी भी नॉर्मल का जो डायरेक्शन रेशियो है वो क्या है, वो है आपका वन टू और टू। यहाँ पे दिख रहा है प्लेन पढ़ा हुआ है आप लोगों ने, इसका आपको डायरेक्शन रेशियो मिल गया, क्या मिल गया, वन टू टू। तो ऐसे केस में इस लाइन का इक्वेशन लिखना काफ़ी ईजी हो जाएगा। कैसे, x plus one by one, y minus one by two, z minus two by two is equal to कोई के ले सकते हो, ठीक है। यहाँ से एक्स मेरा मिल जाएगा क्या, कोऑर्डिनेट के माइनस वन, वाई मिल जाएगा टू के प्लस वन और जेड मिल जाएगा हमारा टू के plus two. So this is the any point on the plane and this should be centre, ये आपका centre होगा तो ये नॉर्मल बन जाएगा। नॉर्मल अगर है तो डेफिनेटली इसका D R S one one two two है। तो अभी जो सिंपली ये जो पॉइंट मिला है, ये आपको ये पॉइंट है, ये प्लेन पर लाई करेगा। प्लेन आपका ये है, इस पर डाल, डाल दो तो क्या आ जाएगा, k minus one plus two into y यानी two into two k plus one plus two into two k plus two plus seven equal to zero. अब यहाँ से आप के का वैल्यू निकाल लो क्या आता है, तो के माइनस वन, देखो के ये फोर के और ये फोर के, तो टोटल नाइन के हो गया ना, ओके। तो फोर के फोर के हाँ नाइन के, कांस्टेंट क्या आ जाएगा minus one plus two one, और आपका यहाँ पे प्लस फोर फाइव और सेवन ट्वेल्व, तो ट्वेल्व इक्वल टू जीरो आ रहा है, ठीक है, ये आ रहा है कांस्टेंट। तो के का जो वैल्यू है वो यहाँ पे आ जाएगा माइनस ट्वेल्व बाई नाइन यानी minus four by three, right. इसको अगर हम लोग डाल दें माइनस फोर बाई थ्री को तो क्या आ जाता है, देखो तो यहाँ डालने से minus four by three minus one तो माइनस सेवन बाई थ्री आ रहा है। फिर यहाँ डालेंगे तो आ जाएगा minus eight by three plus one यानी आपका माइनस फाइव बाई थ्री आएगा। यहाँ डालेंगे तो क्या आ जाएगा minus eight by three plus two यानी आपका minus two by three. So option number B आपका करेक्ट है। तो कितने बिंदास तरीके से बन रहा है जी, ठीक है, कोई मुश्किल नहीं है बनाना इस तरह का क्वेश्चन, काफ़ी मैंने आपसे डिस्कस किया है। तो आई होप आपने भी ऐसा ही किया होगा, इजी क्वेश्चंस थे, कोई मुश्किल नहीं था, बट एग्जाम के पर्पज से इंपॉर्टेंट है तो आप इसको कर लेना, ठीक है। आई होप आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। इस तरह का बहुत सारा एम सी क्यूज यूट्यूब में फ्री है, उसको आप देख सकते हो, सब्सक्राइब कर लो, ठीक है, पढ़ते रहो। और अगर आप पूरा कोर्स करना चाहते हो लाइक ज्योमेट्री का, आप पीजीटी झारखंड से कर रहे हो या किसी और में आपको ये सिलेबस है, तो आपके लिए बहुत बेटर रहेगा कि आप मेरा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो। एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो। और वहाँ पे सारे कोर्सेज लगे हुए हैं, लाइक हायर मैथमेटिक्स में CSIR NET GATE की तैयारी आप कर सकते हो, linear algebra पढ़ सकते हो, calculus पढ़ सकते हो, abstract algebra पढ़ सकते हो, ठीक है, PGT/TGT की तैयारी कर सकते हो, झारखंड की स्पेशली तैयारी कर सकते हो। बहुत अच्छा कोर्स लगा हुआ है, पीडीएफ भी है, लॉट ऑफ एमसीक्यूज है, इंस्टेंट डाउट क्लैरिटी भी मैं आपको देता हूँ, तो काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा आपको, ठीक है। अगर आप मुझसे पढ़ते हो तो डेफिनेटली आपसे आपका एग्जाम जो है ज़रूर क्लियर हो जाएगा, राइट। तो इस तरीके से आप इसको ज़रूर कर लो। और फिर लास्टली मैं ये बोलूँगा कि कोई भी अगर आपको फर्दर दिक्कत हो तो आप कमेंट भी मेरे को कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको कमेंट करना है या मेरे से टच करना है तो आप इस नंबर पे जो है मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। चलो, थैंक यू वेरी मच।